Hey guys welcome back again. Guys इस वीडियो में हम लोग थ्री फिंगर सेटिंग्स की कुछ मिस्टेक्स के बारे में जानेंगे, साथ ही साथ best three finger custom HUD, best places and sizes for button. सच बोलूं तो इस वीडियो को देखने के बाद तुम लोग थ्री फिंगर कस्टम एचयूडी पर एकदम लेजेंड बनने वाले हो, क्योंकि जब तुम लोग थ्री फिंगर कस्टम एचयूडी पर मिस्टेक्स ही नहीं करोगे तब ऑटोमेटिक से तुम्हारा जो गेम प्ले है वो बहुत ही ज्यादा इंप्रूव हो जाएगा।
मैं नहीं मानता।
देखो सबसे पहले तुम्हें ये करना है कि अपने कस्टम एचयूडी को सेट करना। अब सेट करने में तुम्हें मिस्टेक ये नहीं करना है कि तुम्हें जो भी बटन है, जितने भी फालतू बटन है उसको भी ऐड कर रहे हो, या फिर उनमें से कुछ बटन्स का तुम लोगों को सही से यूज करना। जैसे कि तुम लोगों का पेट इमोट बटन जिसको तुम लोग रख सकते हो मिडिल पर, एंड इससे तुम्हें एमिंग करने में काफी ज्यादा आसानी होगी। और या फिर तुम लोग सभी बटन को साइड पर कर देना ताकि तुम्हें कोई भी प्रॉब्लम ना हो अपने कस्टम एचयूडी पर। मिस्टेक नंबर टू, देखो कुछ बंदे क्या करते हैं कि अपने राइट साइड वाले पोर्शन पर क्या करते हैं, बहुत सारे बटन्स को रख देते हैं। और मुझे जहां तक लगता है अभी भी बहुत सारे ऐसे बंदे हैं जो कि टू फिंगर पर खेलते हैं, जिस कारण से वो अपने jump button, sit button, sleep button सभी बटन को इधर ही रखते हैं। जब भी तुम लोग अपने कस्टम एचयूडी पर बटन को सेट कर रहे होते तो यहाँ पर तुम्हें ध्यान ये रखना कि तुम्हें अपने राइट वाले साइड पर बहुत ही कम बटन ही रखने हैं। देखो इसका सबसे बड़ा कारण तो यह है कि किसी भी बंदे को मारने के लिए तुम्हें फायर बटन का यूज ही करना पड़ेगा। अब सिंपल सी बात है, तुम लोग फायर बटन का यूज करते करते तुम लोग बाकी बटन का इस साइड पर यूज नहीं कर पाओ, और यही कारण है तुम्हें ज्यादा से ज्यादा बटन्स को रखना है अपने लेफ्ट के साइड पर, ताकि बंदे दिखने पर जब तुम लोग फायरिंग करो तभी तुम लोग मूवमेंट भी कर पाओ, तभी तुम लोग ग्लूवॉल भी लगा पाओ और बहुत सारे बटन्स को क्लिक भी कर पाओ।
ठीक है।
मिस्टेक नंबर थ्री, देखो मैंने ये चीज भी देखा है कि तुम लोग बड़े बड़े क्रिएटर का कस्टम एचयूडी देखकर कॉपी करने की कोशिश करते हो। अब अगर सिंपल वर्ड में समझो तो देखो बड़े क्रिएटर्स के पास होता है हाई एंड डिवाइस, एंड वो क्या करते हैं अपने कस्टम एचयूडी पर अधिकतर बटन्स को एकदम क्लोज पर रखते हैं, एकदम सटा सटा कर। तुम लोगों ने व्हाइट एफएफ की वीडियोस को तो देखा ही होगा, वो भी अपने कस्टम एचयूडी पर दो तीन बटन्स को एकदम क्लोजली रखते हैं और एक दो बटन्स को तो वो बहुत ही ज्यादा नजदीक पर रखते हैं। लेकिन देखो उन लोगों के पास होता है आईफोन या फिर कोई अलग गेमिंग डिवाइस जिस पर टच रिस्पॉन्स एंड सेंसिटिविटी काफी ज्यादा हो, जिससे वो हल्के से टच से भी अपने बटन्स को वर्क कर सकते हैं। लेकिन तुम लोगों के पास वैसा चीज नहीं है। सिंपली तुम लोग क्या करना, अपने बटन्स के बीच गैप रखने की कोशिश करना।
कैसा?
मतलब कि जब भी तुम लोग कस्टम एचयूडी को सेट करो तो एक बटन से दूसरे बटन का जो गैप होना चाहिए वो वन फिंगर का होना चाहिए, जैसा कि तुम लोग बैकग्राउंड पर देख ही पा रहे हो। अब इससे क्या होगा कि तुम लोगों को कभी भी प्रॉब्लम नहीं आएगी बटन को प्रेस करने, क्योंकि नजदीक बटन तो है नहीं कि एक बटन को प्रेस करने की कोशिश की तो दूसरे बटन क्लिक हो गए।
क्या सोच है रे तेरी।
मिस्टेक नंबर फोर, देखो अधिकतर बंदे क्या करते हैं, या तो बड़े यूट्यूबर्स का कस्टम एचयूडी को कॉपी करते हैं। ऐसे कॉपी करना बुरी बात नहीं है, वो चाहे तो उसी कस्टम एचयूडी पर अच्छा वाला गेम प्ले भी कर सकता है। लेकिन यहाँ बात आती है वो क्या करते हैं, सेम कस्टम एचयूडी को अप्लाई तो कर लेते, लेकिन वो साथ ही साथ एक मिस्टेक ये करते हैं कि सभी बटन्स का जो ट्रांसपेरेंसी है वो कम कर देते हैं, क्योंकि वो लोग ये सोचते हैं कि सेम बटन्स तो रखेंगे ही, साथ ही अपने बटन्स के ओपेसिटी को भी कम कर देंगे सेम अलग यूट्यूबर्स की तरह ही।
भाई मुंह की बात छीन ली।
लेकिन देखो तुम्हें ऐसा कभी भी नहीं करना। तुम लोग जब भी नया कस्टम एचयूडी ट्राई करो तो सबसे पहले तुम लोग अपने बटन्स के ओपेसिटी को 80% पर रखना।
ना। ना।
इससे ये होगा कि तुम्हें सभी बटन्स अच्छे से दिखेंगे, जिससे तुम्हारे माइंड पर वो सेट हो जाएगा। अब तुम्हें भी पता है जब माइंड पर ही बटन सेट हो जाएंगे तो तुम लोग बिना देखे भी कभी भी किसी भी बटन को प्रेस कर पाओ। और जब तुम लोग बहुत ही ज्यादा प्रैक्टिस कर लेते हो तुम्हें नए कस्टम एचयूडी पर तुम्हारा हैंड भी सेट हो जाता है। तब चाहो तो तुम लोग अपने कस्टम एचयूडी की जो ट्रांसपेरेंसी है यानी कि बटन्स की ओपेसिटी उसको कम कर देना, क्योंकि अब तुम्हें आदत हो चुकी है, तुम लोग उस पर गेम प्ले भी कर सकते हो, वो भी बिना बटन्स को देखे।
ओके।
अगर मैं तुम लोगों से ये पूछूं कि तुम लोग किसी भी नए कस्टम एचयूडी की प्रैक्टिस किस पर करते, तब तुम सभी का जवाब होगा मैं ट्रेनिंग ग्राउंड पर करता हूं। लेकिन अगर मैं बोलूं कि ट्रेनिंग ग्राउंड पर अगर प्रैक्टिस करोगे तो तुम लोग जल्दी सीख नहीं पाओगे।
अरे एटीट्यूड भाई, आपने पहले के वीडियोस में बोला था कि तुम लोग सभी ट्रेनिंग ग्राउंड पर ही प्रैक्टिस करना, उससे हमारे बहुत ही ज्यादा हेडशॉट्स लगते हैं।
ये फंस गया सी।
अरे देखो ऐसे तुम लोग ट्रेनिंग ग्राउंड पर भी प्रैक्टिस कर सकते, लेकिन अगर तुम्हें बहुत ही ज्यादा फास्टली अपने 3 फिंगर कस्टम एचयूडी पर शिफ्ट होना है तब तुम्हें खेलना होगा क्रिएटिव मोड।
सकते हो। है।
सो सिंपली तुम लोग खेल सकते हो क्रिएटिव मोड, और जब भी इस पर अनलिमिटेड वाला मैप आए बस उसके बाद क्या तुम लोग बन जाओ राई स्टार, एम ए टेन, विनसेंजो, बी एन एल, सभी कुछ एक ही साथ बन जाओ और बस ग्लू वॉल लगाते रहो। देखो अगर तुम लोग चाहते हो कि अपने मूवमेंट स्पीड को राई स्टार के जैसा करे या फिर उसी के जैसा हमें फास्ट गेम प्ले करना है, तब तुम लोग अपने लेफ्ट साइड पर अपने स्विच बटन को रखना।
अच्छा।
या फिर हो सकता है कि तुम्हें वन टैप हेडशॉट मारना हो तो भी तुम लोग यहाँ पर स्विच बटन को ही रख सकते हो। अब कुछ बंदे का यह भी कहना होगा कि मुझे वन टैप नहीं मारना बल्कि मुझे बहुत ही ज्यादा फास्ट ग्लूवॉल लगाना है, या फिर हो सकता है तुम्हें 360 ग्लूवॉल लगाना हो, या फिर तुम्हें बैक रन ग्लूवॉल की ट्रिक को सीखना है। चाहे तुम्हें ग्लूवॉल की कोई भी ट्रिक करनी हो तो सिंपली तुम्हें अपने लेफ्ट फायर बटन को यहाँ पर रखना होगा।
ठीक है भाई।
अरे लेकिन एटीट्यूड भाई मुझे एक चीज नहीं करना, मुझे वन टैप भी मारना है, मुझे मूवमेंट स्पीड भी करना है, और तो और मुझे 360 glue wall, back run glue wall, बहुत ही फास्ट ग्लू वॉल सभी चीज करना है।
हाँ तो सिंपल सी बात है कि इन तीनों बटन्स को तुम्हें लेफ्ट साइड पर ही रखना है।
अच्छा एटीट्यूड भाई ने तो बोला था कि अपने सभी बटन्स को लेफ्ट के साइड पर रखना है, तभी जाकर मैं राइट स्टार के जैसा वन टैप मार पाऊंगा।
शाबाश।
चलो जल्दी से मैं अपने कस्टम एचयूडी पर चेंजिंग करता हूँ और सभी बटन्स को लेफ्ट के साइड पर ला लेता हूँ।
अरे भाई तुम्हें ऐसा चीज नहीं करना है, मैंने तो ये भी चीज बोला था तुम्हें अपने बटन्स में गैप भी रखना है। अब तुम लोग चाहो स्विच बटन को यहाँ रखो, यहाँ रखो, या फिर रन बटन को यहाँ रखो, कहीं भी रखो, लेकिन तुम्हें लेफ्ट साइड पर ही रखना है। अब तुम लोग 2 से 3 कस्टम एचयूडी देख लो ताकि जो भी तुम लोगों को पसंद आए तुम लोग उसको ट्राई करके गेम प्ले कर सको। सो कस्टम एचयूडी नंबर 1 जो कि तुम लोग यहाँ बैकग्राउंड पर देख पा रहे हो, जहां जहां मैंने बटन्स को सेट किया है वहां पर तुम लोग चाहो तो सेट कर सकते हो। इसको तुम लोग स्क्रीनशॉट मारकर रख लो या फिर तुम लोग वीडियो देखते देखते ही free fire पर जाकर कस्टम एचयूडी को सेट कर लो। एचयूडी नंबर 2 जो कि यहाँ तुम लोग देख पा रहे हो, इसको भी तुम लोग चाहो तो ट्राई कर सकते हो। ये भी बहुत ही ज्यादा आसान कस्टम एचयूडी है, तो तुम लोग चाहो तो ट्राई कर सकते हो। इस एचयूडी को भी तुम लोग स्क्रीनशॉट मारकर रख लो।
ठीक है।
एचयूडी नंबर 3, अब ये जो कस्टम एचयूडी है इसको मैं यूज करता हूँ अभी से नहीं बल्कि लगभग 8-9 महीने से, और इससे वन टैप भी लगते हैं, बहुत ही ज्यादा मूवमेंट स्पीड भी होते हैं। तुम लोग चाहो तो ट्राई कर सकते हो।
देखो मैं संदीप महेश्वरी तो हूँ नहीं कि मैं तुम सभी को मोटिवेट करूं, लेकिन कुछ बातों को तुम्हें समझा सकता हूँ एंड इसे तुम्हें समझना भी चाहिए। देखो ये जरूरी नहीं है कि तुम लोग राइस्टार की कस्टम एचयूडी पर खेलोगे तभी जाकर राइस्टार जैसी गेम प्ले कर पाओगे। तुम लोग चाहो तो टू फिंगर पर भी हेडशॉट्स मार सकते हो या फिर फोर फिंगर खेल के भी हेडशॉट नहीं मार सकते। तुम्हारा हेडशॉट्स लगना या फिर ना लगना ये डिपेंड करता है तुम्हारे प्रैक्टिस पर कि तुम लोग किस तरह से प्रैक्टिस कर रहे हो। और हाँ, सबसे बड़ी बात कि तुम लोग जब भी एक महीने तक ट्राई करते हो किसी भी नई कस्टम एचयूडी, तो जाहिर सी बात है कि तुम्हारा गेम प्ले तभी के समय पर अच्छा नहीं होगा, सभी बंदे तुम्हें नूब भी बोल सकते।
को।
तो ऐसा नहीं करना कि नए कस्टम एचयूडी के कारण बंदे तुम्हें नूब बोल रहे हैं तो उसी कस्टम एचयूडी को छोड़ दो, क्योंकि जब तुम लोग उसी कस्टम एचयूडी पर जब अच्छा खेलने सीख जाओगे तो वही बंदे तुम्हें बार बार बुलाएंगे कस्टम जिताने को।
हैं।
सो एनीवेज आज के लिए बस इतना ही। अगर नए हो तो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और मन करे तो इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर लेना।